हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शालिनी, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर पनीर। मटर पनीर को बनाना बहुत ही सिंपल है, बहुत ही इजी है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो आइए आज हम देखते हैं कि इजी एंड सिंपल मटर पनीर कैसे बनता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो नीचे जाकर लाइक का बटन दबाएँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. मटर पनीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं दो मीडियम साइज़ के प्याज। प्याज को मैंने कट कर लिया है। दो टमाटर टमाटर को मैंने कट कर लिया है। ढाई सौ ग्राम पनीर पनीर को क्यूब साइज़ में इस तरीके से कट कर लिया है। पचास ग्राम मटर, तेल, एक चम्मच दही, यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच दही लिया है। अदरक, एक इंच अदरक, एक चम्मच धनिया पाउडर, दो, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है। दो तेज पत्ता, एक जावित्री, एक चम्मच कसूरी मेथी, कटा हुआ हरा धनिया, दो सूखी लाल मिर्च, एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी स्टिक, इसके मैंने टुकड़े कर लिए हैं। एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा, आठ से दस पीस लहसुन, नमक लेंगे हम स्वाद के अनुसार। आइए मटर पनीर की रेसिपी को हम शुरू करते हैं। पहले प्रोसेस में हम पनीर को फ्राई कर लेंगे। उसके लिए मैंने पैन में एक चम्मच तेल डाला है। तेल डालकर गरम कर लेंगे। अब हम पनीर डालेंगे। पनीर को हमें लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करना है, इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अगर आप पनीर को ज़्यादा फ्राई कर देंगे तो पनीर टाइट हो जाएगा और ये खाने में अच्छा नहीं लगेगा। मैंने पनीर को बहुत ही हल्का फ्राई किया है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और पनीर को एक प्लेट में निकाल लेंगे। मैं उसी पैन को दोबारा यूज़ कर रही हूँ। चलिए गैस ऑन करते हैं। पैन में दो चम्मच तेल डालकर हम तेल को गर्म कर लेंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम तेल में प्याज डालेंगे, टमाटर डालेंगे, लहसुन डालेंगे और अदरक डालेंगे। डालकर अच्छे से भून लेंगे। छः मिनट हो गए हैं। ये देखिए टमाटर और प्याज हमारा अच्छे से भून गया है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसकी हमें प्यूरी बनानी है। प्याज और टमाटर को एक जार में डालकर महीन प्यूरी बना लेंगे। प्यूरी हमारी तैयार है। चलिए नेक्स्ट प्रोसेस में हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। गैस को ऑन करेंगे। पैन में दो चम्मच तेल डालकर तेल को गरम करेंगे। तेल हमारा गरम हो गया है। अब हम तेल में जीरा डालेंगे, सूखी लाल मिर्च, बड़ी इलायची और दालचीनी स्टिक डालेंगे, तेज पत्ता और जावित्री डालेंगे। डालते समय एक बात का ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम आप लो रखें। अगर आप हाई फ्लेम पे करेंगे तो मसाले जल जाएँगे। लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे, सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे। सारे मसाले हमारे भुन गए हैं। अब हम इसमें ग्राइंड की हुई प्यूरी डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अगर आप पानी नहीं डालेंगे तो मसाला जल जाएगा, इसलिए थोड़ा सा पानी ज़रूर डाल लें। अब मसाले को हम लो फ्लेम पे 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। आप चाहें तो पैन को कवर भी कर सकते हैं। मसाला भूनते समय एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि आप इसको बीच-बीच में चलाते रहें, नहीं तो मसाला जल जाएगा। अब हम मसाले में मटर डालेंगे। थोड़ा सा हम पानी डालेंगे जिससे मटर अच्छे से पक जाए। अच्छे से मिक्स कर देंगे। मटर डालकर अभी हमें मसाले को 10 मिनट और पकाना है। 10 मिनट हो गए। ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। इसने पैन को भी छोड़ दिया है, पैन में चिपक नहीं रहा है। अब हम मसाले में दही डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे, डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम पनीर डालेंगे और डेढ़ सौ एम एल पानी डालेंगे। डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आपको पतली ग्रेवी पसंद है तो आप और पानी डाल सकते हैं। अब हम नमक डालेंगे। नमक हम अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। कसूरी मेथी डालेंगे, हरी धनिया डालेंगे। डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम हम हाई करके सब्जी को एक मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। मटर पनीर की सब्जी हमारी तैयार है। अब गैस को बंद कर देते हैं और सब्जी को एक बाउल में निकाल लेंगे। मटर पनीर की सब्जी को आप रोटी के साथ, पराठे के साथ या चावल के साथ गरम-गरम परोस कर खा सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो नीचे जाकर लाइक का बटन दबाएँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.